हेलो एवरीवन, आपका स्वागत है onlystudy पर। आज हम पढ़ने वाले हैं, आप देख सकते हैं आपका ट्वेल्थ क्ला 12th class का फर्स्ट चैप्टर आपका indian civilization and culture है। उसमें का ऐसे जो है वो मैं करा चुका हूँ। आज मैं क्वेश्चन करने वाला हूँ subjective question, ठीक है। इसके जस्ट अगले वीडियो में objective question करूँगा। तो अभी subjective question करूँगा और आप देख सकते हैं कि एक एक लाइन का हिंदी इसमें आपको मिलेगा, आपको खुद से भी समझने में कोई दिक्कत नहीं होगा, एकदम आसानी से समझ पाइएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि why did our ancestor prefer to live village. यहाँ पर विलेज होगा, ये टाइपिंग में मिस्टेक है। क्या है तो हमारे पूर्वज लोग विलेज गांव में जीना क्यों पसंद करते हैं, ये गांधी जी के अनुसार उसमें लिखा गया है उस कहानी में। तो सुनिए क्या, क्या कहते हैं, देखिए क्या कहते हैं, our ancestor preferred to live in village, यहाँ विलेज है, village because they wanted to live in a safe place. माने हमारे पूर्वज विलेज में रहना पसंद करते थे क्योंकि वे, वे साथ सुरक्षित पर, सुरक्षित पर रहना चाहते थे, क्योंकि वो साथ में वो सुरक्षित स्थान, वे सुरक्षित जगह पर रहना चाहते थे। यह प्लेस माने स्थान हो गया। देख रहे हैं कितना आसान है आपके लिए। इसके बाद विथ प्लेस, विथ ना place with their ancest traditional in, मतलब उनकी प्राचीन परंपरा है। इन टाउन शहर में, they saw there, there were gangs of thieves, robbers, pro prostitute and, माने शहर में उन्हें, उन, उन्होंने देखा कि चोर लुटेरे गिरोह वेश्या को एंड कर रहते थे, ठीक है। मतलब वहाँ पर चोर वोर रहते थे, वेश्या तरह का कार्य करने वाले लोग भी रहते थे, इसीलिए वो शहर में रहना पसंद नहीं करते थे, गांव में रहना पसंद करते थे। देखिए and I toots therefore they did not choice to live in towns and lived in villages happily. अब वे इसलिए उन्होंने कस्बों में रहना, रहने का विकल्प नहीं चुना और गांव में खुशी-खुशी रहते, रहते थे, ठीक है। तो ये यही, यही हो जाएगा इस क्वेश्चन का आंसर। तो ये क्वेश्चन का इतना बड़ा आपका, सिर्फ आपको लिखना हो तो सिर्फ इंग्लिश वाला ही लिखिएगा, ठीक है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, दो नंबर क्वेश्चन देखते हैं। क्या कर रहा है क्वेश्चन है, what do you mean by truth human rule, माने सच्चे आदमी, या हुमनी इसी तरह से लिखा है, ठीक है, तो इसमें गलती नहीं है, इसी तरह लिखना है, क्वेश्चन भी आएगा तो इसी तरह से लिखा रहेगा। तो सच्चे होमनी रूल से आपका क्या मतलब है, ये यही आपसे पूछ रहा है। तो आंसर देखिए हम क्या लिखते हैं, देखिए truth home rules is a principle of Mahatma Gandhi, माने सच्चे घर का शासन महात्मा गांधी का सिद्धांत है। वो तो सत्य ही, सत्य अहिंसा पर ही रहते थे महात्मा गांधी जी, तो उसी के बारे में कह रहा है Mahatma Gandhi. Which means that every case should, यानी जिसका अर्थ है कि हमारे मामले में बेईमान क्या है दूसरे, ये देख रहे हैं बे डिटे, बी बे detailed at home within our own permissions, not suicide, not sorry not outside our home in others preference, ठीक है, प्रेजेंस, हाँ प्रेजेंस, माने जिसका अर्थ है कि हमारे मामले में दूसरे की मौजूदगी में घर, हमारे घर के बाहर नहीं, अपने घर के भीतर निपटा निपटा जाता है। माने जो भी हमारा काम है अंदरूनी, उसे घर से बाहर नहीं लाएंगे, हम घर के अंदर ही अपना काम निपटा लेंगे, ठीक है। देखिए इट इज एमोंग वन, माने यह एक लाख में one I of the famous principle, मतलब यह एक प्रसिद्ध सिद्धांतों का जगह, माने of famous principle where he stand that if you have any problem then you sit together, मतलब यह एक प्रसिद्ध सिद्धांत है सिद्धांतों का, जहां उन्होंने कहा कि अगर आपको कोई समस्या है तो आप एक साथ बैठकर सुलझाइए काम को, together and solve among your own people, आपके बीच की हल करें, माने जो भी समस्या है बैठकर अपना हल करिए। जस्ट अवॉइड पुलिस, माने पुलिस को नकारिए, just avoid police and courts, माने बस पुलिस और कोर्ट से बचे। माने वो कहना चाहते हैं कि कोई भी झगड़ा होता है गांव में तो हम लोग मिलजुल कर अपना सुलझाते हैं, घर से बाहर नहीं जाएंगे, पुलिस कोर्ट के पास भी नहीं जाएंगे, यही होता है गांव में। तो यही है ट्रूथनेस, सच्चाई पर ही ना पंचायती किसी पर पंचायत जो बिटोरता है तो विश्वास ही ना करता है सब पर, तभी ना जाकर बात मानता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, तो ये क्वेश्चन क्या है, हम लोगों को आम ज़िंदगी में कैसे जीवन यापित कर रहे हैं उसी से रिलेटेड ही इसमें लिखना है। सिर्फ आपको इंग्लिश में लिखना है, हिंदी में लिखना होता तो खुद से लिख लेते आप। चलिए देखिए, हाँ अब मैं हिंदी का भी चैप्टर बाय चैप्टर कैसे सारांश लिखना है उसको हैंड राइट से, हाथ से लिखा हुआ, मैं किसी के गेस या उससे नहीं लूँगा, हाथ से लिखा हुआ आपको मिलेगा। और उसके अलावा सारे सब्जेक्ट के objective question आएंगे, ठीक है। जितने भी सब्जेक्ट है ऑल सब्जेक्ट का objective क्वेश्चंस मैं लाऊंगा। सब्जेक्टिव का नहीं कह सकता, लेकिन objective क्वेश्चंस जरूर मैं लाऊंगा, क्योंकि 50% एग्जाम में हो गया है तो आपके लिए मैं सिर्फ ये करूंगा हर चैप्टर का एक। अभी फिलहाल इंग्लिश का और हिंदी का आएगा, लेकिन वो भी आपका तुरंत आना शुरू हो जाएगा। आपका मैथ हुआ, मैथ के लिए मैं आपको बोर्ड पे पढ़ाऊंगा एक एक क्वेश्चन। हाँ, प्रीवियस ईयर भी मैं सारे क्वेश्चन करा दूंगा आपका। फिलहाल में जो हुआ है 2019 का वो सारे मैं पहले कराऊंगा प्रीवियस ईयर, उससे अंदाज लग जाएगा कि क्वेश्चन कहाँ से आता है, उससे आप पकड़ सकते हैं। और उसके बाद मैं इम्पोर्टेंट important objective डालना शुरू कर दूंगा, ठीक है। चलिए तो 3 नंबर देखते हैं क्वेश्चन क्या कह रहा है कि why does Gandhi say that man is a restless bird. माने गांधी क्यों कहते हैं कि आदमी बेचैन चिड़िया है, माने एकदम हमेशा उड़ते रह, उड़ने ही चाहती है, कहीं बैठने के आराम करने के नहीं चाहती। तो चलिए इसका क्वेश्चन का आंसर देखते हैं, क्या क्वेश्चन आंसर क्या है। तो देखिए, he says, वह कहते हैं because a man never get satisfied, क्योंकि एक आदमी कभी संतुष्ट नहीं होता, लाइक ए बर्ड, एक पक्षी की तरह, ही always wander to quench his, माने एक पक्षी की तरह वह हमेशा अपनी, अपनी मैं को बुझाने के लिए, माने अपनी इच्छा को बुझाने के लिए भटकते रहता है हमेशा, ठीक है। चलिए इसके बाद देखिए, his thought of desire, अपने मनोकामना के प्यास में वो हमेशा भटकते रहता है, मुझे ये चाहिए वो चाहिए, उसका डिजायर इच्छा कभी पूरा ही नहीं होता है। इसका देखिए, even after the completion of his one desire his ex desire, यह एक में ही लिखा हुआ है एक्स डिजायर, माने ई एक्स टी और उसके बाद desire, ex desire is ready, माने उसका एक मनोकामना पूरा होता ही नहीं है कि दूसरा मनोकामना उसका आ जाता है सामने। Desire is ready and his cycling, यह एक सर्कल की तरह हमेशा चलते रहता है। माने देखिए मनोकामना पूर्ण होने के बाद भी उनकी पाठ्य इच्छा, माने पहले का इच्छा तैयार रहती है, माने मनोकामना पूरा हुआ नहीं कि एक दूसरा मनोकामना तैयार है, और यह एक साइकिल के तरह बन जाता है, चक्र की तरह चलते रहता है। तो यही है, इसीलिए लोग चिड़िया की तरह उसका उड़ते हुए चिड़िया के तरह मन में रखते हैं। चलिए उसके बाद देखिए, of desire continues till his last breath, so he says that man is a restless bird. मतलब इच्छा की अंतिम सांस तक जारी रहती है, इसलिए वह कहते हैं कि मनुष्य एक बेचैन पक्षी है। ठीक है, चलिए तो ये हो गया तीन नंबर। चलिए अब चार नंबर देखते हैं क्या कह रहा है। Discuss the feature of Indian civilization, भारतीय सभ्यता की विशेषताओं पर चर्चा करें। ठीक है, चर्चा कीजिए। देखिए क्या कर, क्या है आपके indian civlization। देखिए indian civlization worship morality, माने भारतीय सभ्यता नैतिक की पूजा करती है। ये ऐसे में पढ़े हैं हम लोग। It is based on the belief in God, माने यह ईश्वर में विश्वास पर आधारित है, ये हमारे भारतीय संस्कृति। It's believes in working, यह काम करने में विश्वास करते हैं, माने काम करने में, किसी दूसरे पर आधारित या बैठने पर नहीं। विथ हैंड्स एंड फीट, हाथ पैरों पर अपने विश्वास करते हैं। It does not run after materialism, माने भौतिकतावाद के पीछे नहीं चलता, यह किसी के पीछा नहीं चलता। It is religion in nature, यह धार्मिक प्राकृतिक है, यह धर्म जो है एक प्राकृतिक है। It is insights, insights towards, towards etiquette, honour, care and compassion, माने शिष्टाचार, समाज देखभाल और करुणा के प्रति यह सम्मान, मानवता, एकता। And it teaches the lesson of humanity, unity and humanity and यहाँ पर यूनिटी होगा, एंड के बाद कुछ छूट रहा है। देखिए मानवता, एकता और उसके बाद आनंदी, हैप्पीनेस हो जाएगा। यूनिटी एंड हैप्पीनेस का पाठ पढ़ाता है, इसीलिए ये जो क्वेश्चन है यही आपका विचार है indian civlization का। ठीक है, चलिए पाँच नंबर देखते हैं। थोड़ा लंबा वीडियो हो रहा है तो मैं तेजी में खींचूंगा। चलिए, what is the different between India and western civilization, भारतीय और पश्चिमी सभ्यता में क्या फर्क है? तो the indian civilization worship morality, भारतीय सभ्यता में मर्यादाओं की पूजा की जाती है, नैतिकता, मोरालिटी माने नैतिकता की पूजा की जाती है। वेयर एज, जबकि द वेस्टर्न सिविलाइजेशन वर्कशिप, जबकि पश्चिमी सभ्यता की पूजा वर्कशिप इमोरालिटी माने अनैतिकता को पूजते हैं। The indian civilization is based on God where, whereas the western civilization, भारतीय नागरिक ईश्वर पर आधारित हैं, आधारित है इज आई, जबकि यहाँ पर इज इसके बाद होगा आपका वेस्टर्न सिविलाइजेशन, जबकि पश्चिमी नागरिक वेस्टर्न सिविलाइजेशन, जबकि पश्चिमी नागरिक इज आई गॉडलेस, क्या गॉडलेस, वह अपने भगवान में माने वो भगवानहीन है, गॉडलेस माने वो भगवान में विश्वास नहीं करते। The farmer believes in working, माने पहले हाथ पैर से काम करने में विश्वास रखते हैं, ये नहीं कि भगवान हाँ काम मेरा करा दो करा दो, ऐसे नहीं, वो खुद करते हैं। Whereas later depend depends upon, जबकि बाद में अपना अपने पर निर्भर करते हैं, माने जबकि डिपेंड्स ऑन खुद पर विश्वास करते हैं और हाथ पैरों पर, एंड अपॉन मशीन्स, मशीन पर नहीं, ठीक है। चलिए, माने ये मशीन पर विश्वास कौन करते हैं? पश्चिमी लोग, और भारतीय लोग अपने हाथ पैर पर विश्वास करते हैं, यही कहना चाहते हैं। और यही डिफरेंस है indian civilization और वेस्टर्न सिविलाइजेशन। चलिए छः number, discuss the feature of western action, माने वेस्टर्न जो लोग हैं उनके खासियतों पर चर्चा करिए कि क्या खासियत है। तो देखिए कर देते हैं चर्चा। वेस्टर्न सिविलाइजेशन, देखिए सिविलाइजेशन का स्पेलिंग गलती है तो लिख लीजिएगा सिविलाइजेशन, उसके पहले बहुत मैं लिखाया हूँ। तो western civilization worships immorality, it does not believe in God, माने वेस्टर्न सिविलाइजेशन अनैतिकता की पूजा करता है, ठीक है। इसके बाद इट कम्प्लीटली डिपेंड्स, यह ईश्वर में नहीं, देखिए पहले इसको पूरा पढ़िए। वेस्टर्न सिविलाइजेशन वर्शिप इमोरलिटी, माने वेस्टर्न सिविलाइजेशन अनैतिकता को पूजा करता है। It does not believe in God, वह ईश्वर में विश्वास नहीं करते हैं। इट कम्प्लीटली डिपेंड्स, यह पूरी तरह से निर्भर, माने यह पूरी तरह निर्भर करते हैं किस पर, तो डिपेंड्स अपॉन मशीन, माने यह मशीन पर विश्वास करते हैं, गाड़ी घोड़ा पर। इट रन्स आफ्टर मटेरियलिज्म, पर, पर यह भौतिकतावाद के बाद चलता है, ठीक है। It is inclined towards monetary pleasure, माने यह क्षणिक आनंद की ओर झुकाव रखते हैं। देखते हैं गाड़ी से किस काम करिएगा तो थोड़े देर के लिए खुशी मिलेगी और उसी में ये लोग विश्वास करते हैं। हम लोगों का क्या, हम लोग ताम जिंदगी के लिए खुश रहना चाहते हैं और अपने आप पर और हाथ पैरों पर विश्वास करते हैं, वो लोग मशीन पर, ठीक है। चलिए सात number, what is civilization in real sense of term, माने असल मायने में सभ्यता के क्या मतलब है, यही पूछना चाहते हैं। देख सकते हैं 2018 में क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। यह सिविलाइजेशन होगा, गलती लिखा गया। तो what is civilization in real sense of term, माने क्या अर्थ है आपके भारतीय सभ्यता से, तो उसके बारे में हम चर्चा करते हैं। देखिए in the words of Gandhi, Gandhi के शब्दों में सभ्यता, Gandhi, civilization is that hope of conduct, माने आचरण का वह होड़ जो conduct which point out to man they there, जो मनुष्य को इंगित करता है, ठीक है, जो मनुष्य को इंगित करता है उसके भाषाओं से, आचरणों से। इसके बाद देखिए their their path of duty, माने यह कर्तव्य पथ पर है कि नहीं, ठीक है। इसका देखिए if we talk about the real sense then, यदि हम वास्तविक भाव की बात करते हैं तो वास्तव में, वास्तव में दे did is actually, वास्तव में the curb of our desire, मतलब हमारी अपनी जो इच्छा है उस पर अंकुश लगाना चाहिए। कर्व माने उस पर, डिजायर माने इच्छा और कर्व माने उस पर रोक लगाना। कर्व ऑफ our desire, हमारी इच्छा का अंकुश है। It is the way I, यह एक तरीका है, ठीक है। चलिए, यह it is the way of I of living which we got from our ancestor, यह एक तरीका है जीने का जो हमें अपने पूर्वजों से मिला है, ठीक है। अपने इच्छा पर लगाम लगाइए और अपने आगे बढ़िए काम पर, ही नहीं कि इच्छा के प्रति पूरा भागते रहें, तो ये गलत बात है, यही कहना चाहते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आठ number, what is the real glory beauty of India civilization, भारतीय उपकरण का वास्तविक वैभव संदर्भ क्या है? तो देखिए क्या है, देखिए भारतीय उपकरण का वास्तविक वैभव क्या है, तो देखिए the real beauty of India, भारतीय सभ्यता की असली खूबसूरती यह है कि is that it remains immovable, माने इसे हम, यह अचल है, यह अचल है माने इसे हटा नहीं सकते। इवन आफ्टर आफ्टर ईयर, माने इसके बाद भी यह जैसा कि तैसा है। इट इज एज इज, माने indian civlization की यही सभ्यता है, खुशी खूबसूरती है कि वह कभी मिट नहीं सकते, ठीक है, और अभी भी और बाद में भी। इसीलिए मिस्र का सभ्यता ये सब मिट गया, लेकिन भारत का सभ्यता अभी भी जिंदा है। तो इसके बाद देखते हैं it it should be it has not change, माने यह यह हो, होना यह चाहती है कि इसका स्वरूप, it has not change its nature, माने इसका स्वरूप नहीं बदल सकता। And it is sound and its foundation, और इसकी नींव पर आवाज करती है, ठीक है।
इसका जो नींव का आवाज़ मतलब घर का नींव नहीं, मतलब हमारे सभ्यता कल्चर, ये क्या है, ये खुद आवाज़ करती है, बोलती है हमारी सभ्यता, यही कहना चाहते हैं। चलिए इसके बाद देखते हैं। देखिए अब objective question आगे देख रहे हैं, objective का भी पूरा हिंदी में मिलेगा आपको, एक एक लाइन का हिंदी मिलेगा आपको। तो अब हम मिलते हैं अगले वीडियो में objective के साथ। और आप इसका ऐसे का नहीं देखे हैं तो उसका लिंक आई बटन में मिल जाएगा, वहां से जाकर देखिए। और इसके अलावा मैं हर चैप्टर का लाऊंगा, तो नए हैं तो channel से जुड़ जाएं और अपने दोस्तों के पास शेयर कर दें। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching the video, thank you.